नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendramishra में। साल की सबसे बड़ी पूर्णिमा, चुपचाप यहाँ जलाएं एक दीपक कपूर, आपकी सात पीढ़ी धन से मालामाल होंगे। जी हाँ दोस्तों, कार्तिक पूर्णिमा वाले दिन आपको कुछ उपाय करने हैं, क्योंकि इस पूर्णिमा को कार्तिक पूर्णिमा कहते हैं। और दोस्तों, इस पूर्णिमा के दिन उपाय किया गया आपको धन से मालामाल कर देगा। अगर आप ये उपाय कर लेते हैं तो आपके घर में कभी भी धन खत्म नहीं होगा। माता लक्ष्मी की भरपूर कृपा बनी रहेगी। यह साल में एक बार आती है और इस बार कार्तिक पूर्णिमासी है, वह सोमवार के दिन पड़ रही है। अगर कार्तिक पूर्णिमासी सोमवार के दिन पड़ती है तो बहुत ही बड़ी पूर्णिमासी कही जाती है। यह बहुत ही बड़ा शुभ योग है। इस दिन आपको कुछ उपाय करने हैं। अगर आप ये उपाय कर लेते हैं तो भगवान की कृपा आपके ऊपर होगी, आपकी सभी समस्याओं का समाधान होगा। जो भी आप चाहेंगे वह आपको मिलेगा। कार्तिक पूर्णिमासी को भगवान विष्णु की पूजा, तुलसी माता की पूजा, गौ माता की पूजा, भगवान लक्ष्मी माता की पूजा और भगवान शिव और पीपल वृक्ष की पूजा की जाती है। कार्तिक पूर्णिमा का बहुत बड़ा महत्व होता है। और ये जो उपाय है दीपक कपूर को, एक दीपक कपूर अगर आप इस पूर्णिमासी के दिन जला दें तो माता लक्ष्मी आपके घर में वास करती है और सात पीढ़ियों तक धन की कमी नहीं आती है। जो लोग कार्तिक पूर्णिमा वाले दिन भगवान विष्णु को तुलसी दल अर्पण करते हैं उनको पुत्र और धन की प्राप्ति होती है। एक प्लेट में तुलसी दल और मंजरी रखकर शालिग्राम के सामने बैठ जाएं, उनमें भगवान यानी कि आप ये मंत्र पढ़ें, ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र को बोलते हुए भगवान के यानी कि समर्पित कर दें, यानी कि शालिग्राम पर मंजरी समेत तुलसी के पत्ते अर्पण करने चाहिए। कार्तिक पूर्णिमा वाले दिन गंगा स्नान करने का बड़ा महत्व होता है। जो लोग कार्तिक पूर्णिमासी पर गंगा स्नान करते हैं उनके पितृ प्रसन्न हो जाते हैं, उनके सात जन्मों के पाप नष्ट हो जाते हैं, उनके घर में स्वयं माता लक्ष्मी पधारती हैं। आज मैं आपको बताऊंगा कि एक दीपक और कपूर का साधारण सा उपाय। अगर आप एक दीपक और कपूर यह उपाय कर लेते हैं तो जीवन की हर परेशानी, हर कष्ट तकलीफों को से निवारण हो जाएगा, हर कष्टों से मुक्ति मिल जाएगी। स्वयं माता लक्ष्मी आपके घर में और भगवान विष्णु आपके घर में निवास करेंगे, उनका आशीर्वाद आपको प्राप्त होगा। अगर आप इस दिन भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी जी की पूजा करते हैं तो यानी और ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप करते हैं तो यकीन मानिए कार्तिक पूर्णिमासी के दिन आप बहुत लाभ कमाएंगे। हवन भी करना चाहिए, हवन में आहुति देते हैं, अपनी सभी मनोकामनाएं पूरी हो जाएंगी। और मैं आपको लगातार उपाय बताने जा रहा हूं, आपको यह उपाय जरूर करना चाहिए। सबसे पहला उपाय देखिए, कार्तिक पूर्णिमासी के दिन जो लोग पीपल के वृक्ष के नीचे यानी एक दीपक और उस दीपक में कपूर डाल दें और आप जलाएं तो सभी मनोकामनाएं पूरी हो जाती है। कार्तिक पूर्णिमासी वाले दिन पीपल वृक्ष के नीचे 108 बत्ती यानी दीपक जलाएं। 108 दीपक या बत्ती जलाकर उसमें दो दो लौंग डाल दें और सात परिक्रमा पीपल के वृक्ष की करें। सात परिक्रमा करते हुए कच्चे सूत का धागा लपेटना चाहिए। उसके बाद यानी 108 बार परिक्रमा करें या ग्यारह बार कर सकते हैं। ऐसा करने से आपकी सभी परेशानियां दूर हो जाती हैं। दूसरा उपाय है दोस्तों, कार्तिक पूर्णिमा वाले दिन तुलसी माता के सामने चारों तरफ दीपक जलाएं। जहां तुलसी का पौधा है वहां पर चारों कोने पर एक एक दीपक जलाएं और उसमें एक एक कपूर भी डाल दें। तुलसी माता की ग्यारह बार परिक्रमा करें। ऐसा करने से हर परेशानी दूर हो जाती है और हर मनोकामना पूरी हो जाती है। तीसरा उपाय, कार्तिक पूर्णिमा के दिन गौ माता की पूजा करनी चाहिए। जो लोग कार्तिक पूर्णिमा वाले दिन गौ माता की पूजा और रोटी खिलाते हैं और या खीर खिलाते हैं, उनको पुत्र की प्राप्ति होती है, सुख समृद्धि ऐशो आराम की प्राप्ति होती है। उनके शत्रु उनसे भय खाते हैं और उनके सारे कर्ज खत्म हो जाते हैं। कार्तिक पूर्णमासी वाले दिन जो भगवान कृष्ण को 108 बार यानी उनकी परिक्रमा करता है और भगवान श्री कृष्ण की स्तुति करता है और उन्हें 108 तुलसी के दल अर्पित करता है या मोर का पंख और एक मुरली अर्पित करता है, उसकी सभी मनोकामनाएं पूरी हो जाती है और साक्षात भगवान श्री कृष्ण उसके घर में वास करते हैं। जो लोग कार्तिक पूर्णिमा के दिन भगवान विष्णु को तुलसी दल और केला अर्पित करते हैं, उनकी सारी मनोकामनाएं पूरी हो जाती है। जो लोग भगवत यानी कि भगवान का यानी कि नाम लेकर उन्हें कार्तिक पूर्णिमासी के दिन कपूर से आरती करता है। देखिए, कपूर का बहुत बड़ा महत्व है आरती के समय, इसलिए दोस्तों भगवान विष्णु को कार्तिक पूर्णमासी के दिन कपूर और एक दीपक जला लें, और एक दीपक जला के बगल में कपूर भी जला लें और आप यानी भगवान की आरती करें। इससे शरीर जितने भी घर में आपके लोग होंगे सब निरोग होंगे और स्वयं आप भी निरोग होंगे और उसके यानी आपके ऊपर माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु की कृपा बनी रहेगी। तो दोस्तों ये जो एक दीपक और एक कपूर का उपाय है, ये बहुत ही कारगर साबित है। इसे जरूर करें और जलाएं और खासकर आप रात्रि ग्यारह बजकर दो मिनट पे जरूर जलाएं भगवान विष्णु जी के सामने। इससे आपके सभी मनोकामनाएं पूरी होंगी। यह एक दीपक आपको चमत्कार यानी देगा, लाभ देगा, धन संपत्ति की बाढ़ आ जाएगी आपके घर में। तो दोस्तों ये एक दीपक कैसे जलाना है, आपको ग्यारह बजकर पांच मिनट पे भगवान विष्णु जी के सामने एक दीपक और कपूर डाल के आप जलाएं, आपकी सात पीढ़ी धन से माला माल हो जाएगी। तो दोस्तों अगर आपको यह वीडियो, यह जानकारी अच्छी लगी हो तो कमेंट बॉक्स में सच्चे दिल से जय माता दी, जय मां लक्ष्मी अवश्य लिखें। और दोस्तों जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर करिए, नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और इसे शेयर करिए। जय शनिदेव।